आर्ट ओफ लिविंग धनबाग चैप्टर की और से तोपचाची चलकरी बिरहोर जनजाती के बेज बाटे बिसकुट एबंग दवाई बितरन के साथ वैक्सिनेशन और क्रोना ससतर्क रहने की जागरूता दी गई हैं आर्ट ओफ लिविंग बैंगलोरू हेड ओफिस के निर्देशा अनुसार चल रहे मिशन जिन्दी के अभ्यान के अंतरगर्थ आयरुवेदी कवासूर कुड़िनीर और सिद्धी के समाज के जरुवत मंद हुआ गाउं में बड़े बुढ़े तक पहुंचाने के अभ्यान को आगे बढ़ाते वे आज आर्ट ओफ लिविंग धनबाद चैप्टर की और से तोपचाची स्थेथ चलकरी बिर्भोर जन जाती और उधैपूर गाउं पोस्ट कल्यानपूर पंचायत गोविनपूर परखन के लोगों के बेच कवासूर कुड़िनीर दवाई एबं इस दोरान आर्ट ओफ लिविंग के फैकलिटी मयंग सिंग ने बिर्भोर जन जाती को जागरू करते वे कहा कि क्रोना काल में आप सभी लोगों को साख सफाई पर जादा ध्यान दे साथी आर्ट ओफ लिविंग संस्था की और से बाटी जा रही दवाई कवासूर कुड़ नीर के बारे में बताते वे उन्होंने कहा कि आज इस क्रोना काल में लोगों को अपनी रोग पर्तिरोधक छमता बढ़ाने की जरुवत है और या दवाई आपकी रोग पर्तिरोधक छमता को बढ़ाती है या दवाई जो आईस मंतराले से परमानित है इस दोरान बिर्होर चनजाती के लोगों के बीच काफी खुशी देखने को मिली हैं बच्चों ने भी खुब आनन लिया संस्था के लोग से मिलके चलकरी बस्ती में 70 परिबार और 100 बच्चों के बीच या कारिक्रम को प्राप्त कार्याल में पूर्ण किया गया दोफर में उदैपुर गाउं में करीब 80 परिबार लोगों को कबासूर कुडिनीर वा 50 बच्चों को बिस्किट बिदरन किया गया सभी को साफ सफाई वैक्सिनेशन और 30 लहर के लिए जागरू किया गया है नमस्कार मेरा नाम मयंग सिंग है मैं आर्ट ओफलिविंग संस्ता का प्रसिक्षक हूँ यह संस्ता बैंगलोर से चलती है पूरी देश भर में विदेश में भी तो जैसे की कोविड में बहुत सारी दिक्कते आई है तो यह कबासूर कुडिनीर हमारा है जो आयूश मंत्रा साले द्वारा इसे प्रमानित किया गया कि यह बहुत सहायक रहा है कोरोना के या रोग प्रतिरोदों के लिए तो हम सब यहां पर एक अवेर्नेस प्रोग्राम चाहा रहे थे चलकरी बस्ती में बिरोर जी लोग जन जाती लोग के लिए कि इनको यह समझ में रहे कैसे के दवाई दिये हैं जो इन्हें खाना है जो इनकी इम्मुनिटी रोग प्रतिरोदक शक्ती बढ़ाएगी और इससे आगे करोना काल के लिए काफी सहायक बढ़ेगे और यह कारे के लिए हम लोग बैंगलोर से ही हमें आदेश आया हुआ है इसके लिए हमारे वॉलेंटिय आप सबों के साथ आगे भी चाहेंगे यह सेवा कुछ और करते रहे बस यही एक प्रयास था हमारा थैंक यूश्वाट